Hello friends, welcome to my MP super classes. आज हम लोग मध्य प्रदेश के क्लास आठ के सामाजिक विज्ञान में पाठ ग्यारह देख रहे थे। पाठ का नाम है arthik Vikas। इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने दसवां पाठ नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में इस कोने यहाँ पे आएगा, उस पर क्लिक करके आप लोग दसवां पाठ देख सकते हैं। आइए हम लोग ग्यारहवां पाठ देखते हैं। पाठ का नाम है arthik Vikas। आइए जाने हम लोग इसमें देखेंगे arthik Vikas से क्या आशय है। आगे हम लोग देखेंगे arthik Vikas में कृषि का क्या महत्व है। हम लोग और देखेंगे औद्योगिक विकास क्या है। हम लोग चौथे नंबर में देखेंगे हमारी मुख्य आर्थिक समस्याएं कौन-कौन सी है। आइए हम उसको डिटेल में देख लेते हैं। हम दैनिक जीवन में व्यक्ति को किसी न किसी काम पर जाते देखते हैं। देखिए, हम लोग देखते हैं रोजाना कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वह किसान हो, चाहे मजदूर हो, चाहे वो नौकर पेशा हो, वह काम पर जाते हैं। कुछ व्यक्ति खेतों में, कारखानों में, विभिन्न नागरिक सेवाओं में जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, साफ सफाई, यातायात, सुरक्षा आदि स्वतंत्र व्यवसाय अथवा उद्योग व्यापार में कार्य करते हैं। उपरोक्त कार्यों से उन्हें आय प्राप्त होती है। ये जो कार्य किया जाता है उससे क्या प्राप्त होता है उन्हें? आय प्राप्त होता है, मतलब पैसा प्राप्त होता है। इस आय से व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की वस्तुएं खरीदते हैं। अगर हमें पैसा मिलेगा तो हम लोग अपनी आवश्यकताओं की वस्तुएं जैसे आटा, दाल, गेहूं, चना, मटर, कपड़ा, चीनी, ये सब खरीदते हैं। इस प्रकार कुछ व्यक्ति उत्पादन से तथा कुछ व्यक्ति सेवाओं से आय अर्जित करते हैं। यदि देश में सभी व्यक्ति की आय को जोड़ दिया जाए तो प्राप्त योगफल को राष्ट्रीय आय कहेंगे। देखिए, प्रत्येक व्यक्ति का अगर हम लोग आय जोड़ देते हैं तो क्या होगा, वो हमारा राष्ट्रीय आय होगा, मतलब पूरे देश का आय होगा। इसे देश की जनसंख्या से भाग दिया जाए तो प्राप्त भागफल देश के प्रति व्यक्ति आय कहलाएगा। अगर हम लोग इसे प्रति व्यक्ति जितना आम आदमी पैसा कमा रहा है उसको जोड़कर जितना जनसंख्या है उससे भाग दिया जाए तो हमारा क्या हो जाएगा, एक औसत निकल जाए, प्रति व्यक्ति आय निकल जाएगा। तो प्रति व्यक्ति आय राष्ट्र की आय मतलब सभी व्यक्तियों का इनकम जोड़ के देश की जनसंख्या बटे भागा देश की जितनी भी जनसंख्या होगी उससे हम लोग क्या कर देंगे, भाग दे देंगे। इसी राष्ट्रीय इसी राष्ट्रीय आय अथवा प्रति व्यक्ति आय के आधार पर भारत, पाकिस्तान, चीन, नेपाल आदि देशों को विकासशील तथा अमेरिका, जापान, सिंगापुर, ब्रिटेन आदि विकसित देश कहलाते हैं। देखिए, इसी राष्ट्रीय आय के कारण को निकाल के हम लोग भारत, पाकिस्तान, चीन, नेपाल आदि को क्या कहते हैं? विकासशील देश कहते हैं, जो अभी विकसित नहीं हुआ है। तथा अमेरिका, जापान, सिंगापुर, ब्रिटेन, ये सब क्या है? हमारा विकसित देश हैं। विकासशील देशों में व्यक्ति को न्यूनतम आवश्यकताएँ, भोजन, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य एवं शिक्षा जैसी आधारभूत सेवाएँ की पूर्ति में अधिक ध्यान देना पड़ता है। देखिए, जो विकासशील देशों हैं, उनमें जो कि हमारी दैनिक आवश्यकताएँ होती है, इनको पूरा करने के लिए हम लोग को अधिक मेहनत करना पड़ता है। सन उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व तक ब्रिटिश काल में भारत की अर्थव्यवस्था की काफ़ी हानि हुई। जब हमारा भारत स्वतंत्र नहीं था, गुलाम था, परतंत्र था, तो यहाँ राष्ट्रीय आय जो था बहुत कम था। भारत की आर्थिक अर्थव्यवस्था बहुत नुकसान हुआ था। भारत को कच्चे माल का स्रोत तथा तैयार माल का बाजार बना दिया गया था। यहाँ क्या होता था, यहाँ से कच्चे माल ब्रिटिश सरकार ले जाता था और वहाँ से बना माल तैयार करके यहाँ लाकर बेचता था। ब्रिटिश शासकों द्वारा भारतीय उद्योगों को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता था और जो हमारे ऊपर राज करते थे अंग्रेजी सेना, ब्रिटिश शासन, वो भारतीय उद्योगों को प्रोत्साहन नहीं देते थे। उनका कच्चा माल सस्ते दरों पर खरीदते थे तथा अपना तैयार माल महंगी दरों पर बेचते थे। देखिए, वे क्या करते थे, भारत में जो कच्चा माल होता था वे क्या करते थे, सस्ता दर पर खरीद लेते थे सस्ते में, और वहाँ से बाहर से जो माल तैयार कर लाते थे तो यहाँ क्या करते थे, महंगे में बेचते थे। उनका मुख्य उद्देश्य क्या था, अधिक से अधिक लाभ कमाना था। हम लोग आगे देख लेते हैं, कृषि विकास देख लेते हैं। कृषि भारत की अर्थव्यवस्था का आधार है तथा भारत के सकल घरेलू उत्पादन में छब्बीस प्रतिशत का योगदान है। देखिए, भारत जो है कि क्या है, एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पर ज़्यादातर कृषि होती है, तो जब यहाँ ज़्यादातर कृषि होगा तो अर्थव्यवस्था का भी क्या होगा, आधार होगा। वही कह रहा है कि कृषि भारत की अर्थव्यवस्था का आधार है। यहाँ छब्बीस प्रतिशत जो है कि उसका योगदान रहता है कृषि का। भारतीय कृषि खाद्यान्न उत्पादन के साथ साथ उद्योगों के लिए कच्चा माल भी उपलब्ध कराती है।
देखिए, हमारे भारतीय कृषि अन्न के साथ साथ उद्योगों के लिए कच्चा माल भी उत्पादन करता है। कृषि के अंतर्गत खेती बाड़ी, पशुपालन, वानिकी, मत्स्य पालन आदि भी शामिल है। हमारे कृषि के अंदर खेती बाड़ी हो गया, पशुपालन हो गया, वनों द्वारा पेड़ पौधे लगाकर इनकम करना, मछली पालना, ये सब क्या है? कृषि के अंतर्गत आता है। कृषि की दृष्टि से भारत में विविधता है और कृषि की दृष्टि से भारत में विविधता है। भूमि के प्रकार व संरचना, धूप एवं वर्षा, फ़सलों के बोने एवं पकने के विभिन्न समय आदि बातें अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग है। देखिए, यहाँ पे भूमि की संरचना भी कई प्रकार से है भिन्न भिन्न है। कहीं धूप होता है तो कहीं छाँव रहता है तो कहीं बहुत ज़्यादा ठंड पड़ता है तो कहीं धूप रहता है। तो इस तरह फ़सल का बोने और उसका उपज का क्षेत्र अलग अलग होता है। और क्षेत्र अलग अलग होगा तो उसका टाइम भी अलग अलग होगा। हम लोग कृषि का महत्व देख लेते हैं। हमारे देश की बड़ी जनसंख्या कृषि कार्य करती है। हमारे देश का बहुत बड़ा जनसंख्या क्या है? कृषि पर निर्भर है, वो कृषि काम करती है। इससे उन्हें रोज़गार, खाद्यान्न और आय प्राप्त होता है। कृषि द्वारा उन्हें क्या मिलता है? एक तो रोज़गार मिल जाता है, एक अन्न मिल जाता है और कुछ पैसे भी मिल जाते हैं। उद्योगों को कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है और हमारे उद्योग धंधों के लिए कच्चा माल बाहर से न मंगा हम लोग कृषि से दे देते हैं। फ़सलों से किसानों की आय बढ़ने से उनका जीवन स्तर ऊँचा होता है। अगर अच्छे से फ़सल होगा तो किसानों का आय भी बढ़ेगा। भारत में प्रत्येक क्षेत्र में कृषि की उत्पादकता भी समान नहीं है। मानसून पर कृषि की निर्भरता अभी भी बनी हुई है। देखिए, हमारे कृषि की निर्भरता किस पर है? अभी भी जो है कि मानसून पर निर्भर है। अगर अच्छी बारिश होगा तो धान उन अच्छे से होगा, नहीं तो नहीं होगा। प्राकृतिक विशेषताओं जैसे भूमि की प्रकृति, जलवायु तथा सिंचाई की सुविधाओं के कारण भारतीय किसान विभिन्न प्रकार की कृषि करते हैं। इसके कुछ प्रमुख प्रकार हैं। आइए हम देख लेते हैं इसमें। हम लोग इसमें पहला देख लेते हैं क्या है? आत्मनिर्वाह खेती। देश के बहुसंख्यक किसान छोटी तथा और बिखरी जोतों व परंपरागत औजारों का प्रयोग करते हैं। देखिए, देश के बहुत अधिक जनसंख्या जो है क्या करता है? छोटा और बिखरी जोतों और पारंपरिक परंपराओं का यूज़ करता है, औजारों का यूज़ करता है।
कमज़ोर आर्थिक स्थिति के कारण उन्नत बीजों, उर्वरकों एवं कीटनाशकों का प्रयोग नहीं कर पाते हैं। और हमारे किसान का जो कि आर्थिक स्थिति कमज़ोर होता है, जिसके कारण वे उन्नत बीज का प्रयोग नहीं कर पाते हैं, खाद का भी अच्छे से प्रयोग नहीं कर पाते हैं और फ़सलों को अगर कीटाणु या कीट पतंगे लग जाते हैं तो कीटनाशकों का प्रयोग भी सही समय पर नहीं कर पाते हैं। अतः इससे उत्पादन भी कम हो जाता है। जब सभी चीज़ समय पर नहीं दिलाएगा तो उत्पादन क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। इनका उत्पादन खाद्यान्न के रूप में उनके परिवार के उपभोग में प्रयुक्त हो जाता है और जो उत्पादन ये पैदा करते हैं, इनका क्या होता है? परिवार में ही खत्म हो जाता है। हम लोग आगे देख लेते हैं स्थानांतरित खेती। अत्यंत पिछड़े क्षेत्रों में वन भूमि में वृक्षों को काटकर तनों और शाखाओं को जलाकर भूमि कृषि योग्य बनाई जाती है। देखिए, जहाँ अत्यंत पिछड़ा क्षेत्र होगा, वहाँ क्या करेगा? जो कि हमारे वन होगा, वनों को काट कर क्या करेंगे? उसके वृक्ष को जलाकर, तना को जलाकर क्या करेंगे? खाद बना के कृषि योग्य बना देते हैं और वहाँ पे खेती करेंगे। इस भूमि में कुछ मोटे अनाज जैसे शुष्क धान, मक्का, ज्वार आदि बोया जाता है। अब यह प्रथा हतोत्साहित कर दी गई। इससे वनों का विनाश होता था तथा उत्पादन भी अत्यंत कम प्राप्त होता था। अब ये प्रथा जो है कि समाप्त कर दिया सरकार द्वारा रोक लगा दिया गया है। इससे क्या होता था, हमारे वन को बहुत ज़्यादा क्षति होता था। धीरे धीरे वन क्या हो जाता, समाप्त होता अगर इस पर रोक नहीं लगाया जाता तो। और इसमें उत्पादन हमें क्या मिलता था, कम मिलता था। हम लोग आगे देख लेते हैं। रोपड़ कृषि। रोपड़ कृषि से तात्पर्य ऐसे पेड़ पौधों से है जो कुछ वर्ष की अवधि के उपरांत उत्पादन प्रदान करते हैं। इस तरह के उत्पादन में विशिष्ट वैज्ञानिक विधियों एवं स्थानीय सस्ते और कुशल खेतिहर मजदूरों के साथ साथ विश्व स्तर पर पर्याप्त क्रय विक्रय वस्तुओं की आवश्यकता होती है। अतः रोपड़ कृषि एक कारखानों की इकाई के समान होती है, जैसे चाय, रबड़ आदि। हम आगे देख लेते हैं गहन खेती। हमारे भारत में इस समय ज़्यादातर गहन खेती ही होती है। सिंचाई की सुविधा, उर्वरकों एवं कीटनाशकों का प्रयोग करके हम एक ही भूमि पर लगातार कई बार एवं वर्ष भर ऋतुओं के अनुसार कृषि कार्य करना गहन खेती कहलाता है। देखिए, अगर सिंचाई की वहाँ पर सुविधा है, उर्वरक है और कीटनाशकों का अच्छे से प्रयोग करके एक ही भूमि पर सालों भर ऋतुओं के अनुसार अगर हम लोग खेती कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा? हमारा गहन खेती कहलाएगा। इससे सीमित भूमि पर कृषि करके अधिक उपज और आय प्राप्त की जा सकती है। गहन खेती से क्या होगा? हम लोग कम जो भूमि पे अधिक उपज करके अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हम लोग आगे देख लेते हैं।
कुछ फ़सलें देख लेते हैं। खरीफ फ़सलें, यह फ़सल जुलाई अगस्त में बोई जाती है तथा सितंबर अक्टूबर में काटी जाती है। जैसे धान, ज्वार, बाजरा, मक्का, कपास खरीफ की प्रमुख फ़सलें। देखिए, वैसी फ़सलें जो क्या बरसात में बोई जाती है, जब बरसात शुरू होता है तो हमारा बो दिया जाता है, जो वहीं जुलाई अगस्त में बरसात चालू होता है। और सितंबर अक्टूबर जब हमारा ठंड शुरू होगा उस समय हम लोग क्या करते हैं, उसको काट लेते हैं। जैसे इस फ़सल सबसे अच्छा धान होता है, ज्वार, बाजरा, मक्का, कपास, बादाम भी हमारे इसमें बोया जाता है। हम लोग रबी फ़सलें देख लेते हैं। यह फ़सल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा मार्च अप्रैल में काटी जाती है। गेहूँ, जौ, चना, सरसों, मसूर, अलसी रबी की प्रमुख फ़सलें हैं। देखिए, रबी फ़सल क्या अक्टूबर माह मतलब जाड़े के प्रारंभ माह में बो दिया जाता है और जाड़ा समाप्त होने पर मतलब मार्च अप्रैल में हम लोग इसे काट लेते हैं। तो जाड़े के प्रारंभ में कौन सी हम लोग खेती करते हैं, जैसे गेहूँ, जौ, चना, मटर जाड़ा में बोया जाता है। सरसों, मसूर, अलसी, ये सब क्या है, रबी की प्रमुख फ़सलें हैं। व्यापारिक अथवा नकदी फ़सलें देख लेते हैं। जो फ़सलें उद्योगों में कच्चे माल के रूप में उपयोग में ली जाती है उसे व्यापारी या नकदी फ़सल कहते हैं। इन फ़सलों में सोयाबीन, कपास, मूंगफली, चाय, कॉफ़ी, जूट, तिलहन आदि प्रमुख हैं। देखिए, वे फ़सलों का उत्पादन जो है कि क्या वो कच्चे उद्योग उद्योगों में जो कच्चे माल के रूप में हम लोग करते हैं, हमारा क्या कहलाएगा, व्यापारिक या नकदी फ़सलें कहलाएगा। जैसे सोयाबीन, जिससे तेल मिल जाता है हमारा, रिफाइन, कपास, ये सब क्या व्यापारिक फ़सलें, मूंगफली, चाय, रबड़, कॉफ़ी, जूट, ये सब क्या है हमारा, ये सब हम लोग बेचकर लाभ कमाते हैं, ये हमारे व्यापारिक फ़सलें हैं। हम लोग आगे देख लेते हैं औद्योगिक विकास। वास्तव में विकसित देशों के पास खाद्यान्नों की आत्मनिर्भरता ही नहीं बल्कि निर्यात की योग्यता भी होनी चाहिए। इस योग्यता में विभिन्न सुदृढ़ औद्योगिक आधारभूत उद्योग, लोहा, सीमेंट, मशीनें आदि एवं उत्पादकों को संसाधित करना, जैसे कपास से कपड़ा, गन्ने से चीनी, लकड़ी से कागज़, बॉक्साइट से एल्युमिनियम, लोहा से इस्पात बनाने की क्षमता होती है। किसी देश की आर्थिक शक्ति उसके निर्माण उद्योगों के विकास से नापी जाती है। उन उद्योगों से व्यक्तियों को रोज़गार मिलता है, किसी पर निर्भरता कम होती है, निर्मित वस्तुओं के निर्यात से विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। देखिए, औद्योगिक विकास मतलब अगर किसी भी देश में उद्योग जो कच्चा माल हमारा लेकर पक्का माल तैयार करके हम लोग बाहर भेजते हैं दूसरे देश में, तो उससे क्या होगा, विदेशी मुद्रा प्राप्त होगा। जब विदेशी मुद्रा प्राप्त होगा तो उन व्यक्तियों का क्या हो जाएगा, आर्थिक स्थिति सुधर जाएगा और वे अच्छे से जीवन यापन करने लगेंगे।
औद्योगिक विकास देश और नागरिकों के लिए समृद्धि लाता है। अगर हमारा उद्योग धंधों का विकास तेज़ी से हो रहा है तो देश के नागरिकों के लिए क्या लाएगा? समृद्ध और खुशहाली लाएगा। छोटे उद्योगों को छोटे एवं बड़े पैमाने के उद्योग, निजी व सार्वजनिक उद्योग, संयुक्त और सहकारी वर्गों में बांटा जाता है। और उद्योगों को देखिए, छोटे और बड़े पैमाने पर जो कि निजी, सार्वजनिक, संयुक्त और सहकारी निम्नलिखित वर्गों में बांटा जाता है। कच्चे माल के उपयोग के आधार पर भी उद्योगों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। उनका परिचय इस प्रकार है। एक जो कि कृषि आधारित उद्योग, हम लोग देख लेते हैं कृषि आधारित उद्योग। सूती, जूट, रेशमी और ऊनी वस्त्र उद्योग, चीनी, खाद्य तेल, कृषि से प्राप्त कच्चे माल पर आधारित उद्योग है। देखिए, सूती, जूट, रेशमी, ऊनी वस्त्र उद्योग, चीनी, खाद्य तेल, ये सब क्या है हमारा जो कच्चे माल कहाँ से प्राप्त होता है इसमें, जो कि कृषि से प्राप्त होता है। सूती और रेशमी वस्त्र बनाने के लिए भारत के एकाधार प्राचीन काल से चला आ रहा है। सूती तथा रेशमी वस्त्र के लिए जो कच्चा माल अधिकतर भारत में ही तैयार किया जाता है, ये बहुत पहले से चला आ रहा है। भारत सूती वस्त्रों को निर्यात अधिकतर सिले सिलाए वस्त्रों के रूप में करता है। देखिए, भारत जो कि सूती वस्त्रों का निर्यात जो कि सिले सिलाए वस्त्रों के रूप में करता है। यह निर्यात संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस, यूरोप के पूर्वी देश, नेपाल, सिंगापुर, श्रीलंका व अफ्रीका देशों को किया जाता है। और ये सूती वस्त्र कहाँ निर्यात किया जाता है हमारा? अमेरिका में, ब्रिटेन में, रूस में, फ्रांस में, यूरोप के पूर्वोत्तर देश, नेपाल, सिंगापुर, श्रीलंका और अफ्रीका के भी कुछ देशों में किया जाता है। सूती वस्त्र मिलें देखिए अभी मिल कहाँ है हमारा? महाराष्ट्र में है, गुजरात में है, पश्चिम बंगाल में है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु में है। जूट एवं जूट से बने सामान भारत का दूसरा बड़ा उद्योग है। देखिए, जूट और जूट से बड़ा सामान, जिससे बना सामान जो है कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है। ऊनी वस्त्रों का उत्पादन पंजाब, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, गुजरात, हरियाणा और राजस्थान में किया जाता है। और ऊनी वस्त्रों का उत्पादन कहाँ किया जाता है हमारा? पंजाब में, महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान में किया जाता है। ऊनी वस्त्र भारत से अनेक देशों में भी निर्यात किए जाते हैं। चीनी उद्योग के रूप में भारत का संसार में दूसरा स्थान है। और चीनी उद्योग चीनी उत्पादन में जो है कि भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में सबसे अधिक चीनी मिले हैं। और हमारा जो कि उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र, मुंबई जो है कि यहाँ सबसे अधिक चीनी मिले हैं और यहाँ अधिक गन्ना बोया जाता है। आंध्र प्रदेश व गुजरात में भी चीनी मिलें स्थापित की गई और इसके साथ साथ हमारा आंध्र प्रदेश, गुजरात में भी चीनी मिल है।
हम लोग आगे देखे थे खनिजों पर आधारित उद्योग। ऐसे उद्योग जो कच्चे माल के लिए खनिजों पर निर्भर है, जैसे लोहा और इस्पात, सीमेंट तथा रसायन उद्योग खनिज आधारित उद्योग। देखिए, एक हो गया हमारा कृषि पर आधारित उद्योग, दूसरा का है खनिजों पर आधारित उद्योग, जो कि हम लोग ज़मीन से खन कर या निकाल कर प्राप्त करते हैं। ऐसे उद्योग जो कच्चे माल के लिए खनिजों पर निर्भर करते हैं, जैसे लोहा हो गया, इस्पात हो गया, सीमेंट हो गया, रासायनिक उद्योग हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ये सब क्या है, इस पर निर्भर करते हैं, खनिजों पर निर्भर करते हैं। भारत में लोहा व इस्पात का पहला कारखाना सन अठारह सौ तीस के पोर्टोनोवा नामक स्थान में तमिलनाडु में लगाया गया था। देखिए, भारत में लोहा और इस्पात का पहला कारखाना जो है कि अठारह सौ तीस ईस्वी में तमिलनाडु में लगाया गया था। लोहा व इस्पात बनाने का आधुनिक कारखाना 1907 में जमशेदपुर झारखंड में लगाया गया था। देखिए, और इधर भी जो 1907 में लगाया गया था, कहाँ पे? झारखंड के जमशेदपुर में। इसमें लोहा अयस्क, कोकिंग कोयला, चूना पत्थर, मैंगनीज अयस्क का उपयोग किया जाता है। इसका उत्पादित माल भी भारी होता है। एल्युमिनियम एवं तांबा का प्रगलन भी भारत में बड़े उद्योग हैं। देखिए, एल्युमिनियम और तांबा का भी भारत में बहुत बड़ा उद्योग है। इसके अतिरिक्त रासायनिक उद्योगों के जिनके अंतर्गत उर्वरक, कृत्रिम रेशे, कृत्रिम रबड़, प्लास्टिक के वस्तुएं, रंग रोगन, औषधियाँ तैयार की जाती है। परिवहन उपकरण जैसे रेल के इंजन, डिब्बे, मोटर वाहन, वायुयान, पोत बनाने संबंधी बड़े व भारी उद्योग तथा इलेक्ट्रॉनिक उद्योग भी स्थापित किए गए हैं। और देखते हैं सेवा क्षेत्र किसे कहा जाता है। इस क्षेत्र में सूचना प्रौद्योगिकी, बैंक, बीमा, वित्तीय संस्थान आदि क्षेत्र आते हैं। इस क्षेत्र में कौन कौन सा है? प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी, बैंकिंग, बीमा, वित्तीय संस्थान आदि आते हैं। सॉफ्टवेयर विकास के क्षेत्र में भारत दुनिया में प्रसिद्ध है और सॉफ्टवेयर विकास के क्षेत्र में जो कि दुनिया में भारत बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। हम लोग आगे देख लेते हैं, कुटीर व लघु उद्योग देख लेते हैं। हमारे देश में उत्पादन और राष्ट्रीय आय की वृद्धि में कुटीर उद्योग का बहुत बड़ा महत्व है। देखिए, हमारे देश के उत्पादन और आय बढ़ाने में जो कुटीर मतलब छोटे उद्योग का बहुत ज़्यादा महत्व है। कुटीर उद्योग पारंपरिक उद्योग होते हैं।
देखिए, कुटीर उद्योग कौन सा में इसमें उद्योग आते हैं जो कि हम हमारे परंपरागत उद्योग आते हैं, जो हमारे पूर्वज पहले से करते आ रहे हैं। इनमें कम पूंजी लगती है, इसमें पैसा भी हमारा क्या लगता है, कम लगता है, तथा घर के सदस्यों द्वारा ही वस्तुएँ बना ली जाती हैं। किसान के पास छः माह का काम रहता है से छः माह में जब वे बेरोजगार होते हैं तब इन कार्यों को कर धन कमाते हैं। देखिए, किसी काम उन्हें छः महीना का समय लगता है, लेकिन छः महीना जो है कि साल भर में वे खाली रहते हैं, तो इन कार्यों को वे लोग कर लेते हैं। जैसे इसमें क्या करते हैं, खिलौने बनाना, लिफाफे, पापड़ बनाना, बड़ी बनाना, चटाई, झाड़ू, मसाले, बीड़ी, कपड़े बुनना आदि कुटीर उद्योग में किए जाते हैं। इसी तरह लघु उद्योग में भी कम पूंजी लगती है, कम मजदूरों द्वारा ही कार्य करा लिया जाता है। सरकार अब इन उद्योगों हेतु ऋण उपलब्ध करा रही है और इससे उत्पादन बढ़ाने में मदद मिल रही है तथा बेरोजगारों को रोजगार प्राप्त हो रहे हैं। हम लोग आगे देख लेते हैं आर्थिक विकास एवं पंचवर्षीय योजनाएँ। देखिए, भारत के जो कि औद्योगिक विकास के लिए बहुत सी योजनाएँ चली है, जिसमें एक देख लेते हैं हम लोग कौन सा पंचवर्षीय योजनाएँ देख लेते हैं। आर्थिक विकास एवं पंचवर्षीय योजना देश को नियोजित ढंग से विकसित करने हेतु तैयार योजनाएँ तैयार करने के लिए भारत सरकार द्वारा सन 1950 में योजना आयोग की स्थापना की गई थी, जो अब तक 10 पंचवर्षीय और तीन वार्षिक योजनाएँ बना चुकी हैं। देखिए, भारत को जो कि ढंग से विकसित करने हेतु भारत सरकार ने जो है कि 1950 में जो है कि पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण किया गया था, जो कि अब तक 10 पंचवर्षीय योजनाएँ और तीन वार्षिक योजनाएँ बना चुकी हैं। नियोजन का अर्थ है साधनों, प्राथमिकताओं का निर्धारित करना तथा निर्धारित लक्ष्यों और उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आगे कदम बढ़ाना। हमारा नियोजन क्या अर्थ है जी, ये सुनिश्चित ढंग से हम लोग आगे बढ़ें। यह बात हमारी इस धारा पर आधारित है कि आगे कदम बढ़ाने के पूर्व विचार करो और सोचो। यह हम लोग इसलिए करते हैं कि जो हम लोग आगे कदम बढ़ा रहे हैं उसके बारे में सोचें और अच्छे से विचार करें, इसके बाद हम लोग किसी कार्य को करें। इन्हें कार्यान्वित करने के फलस्वरूप कृषि व उद्योगों के उत्पादन में वृद्धि हुई और जब ये पंचवर्षीय योजना लागू किया गया तो इससे हमारा क्या कृषि और उद्योगों के उत्पादन में क्या हुआ, वृद्धि हो गया। वर्तमान में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 तक चल रही है। इस योजना के तीन बातें हैं।
विकास के लक्ष्य को निर्धारित करना तथा उनकी प्राथमिकता निश्चित करना। तो ये 2007 से 2012 के बीच में पंचवर्षीय योजना क्या है? विकास के लक्ष्य को हासिल निर्धारित करना तथा उनकी प्राथमिकता को निश्चित करना। अगला है उपलब्ध संसाधनों का अधिकतम उपयोग करना। तीसरा है नियोजित विकास के फलस्वरूप उत्पादित वस्तुओं और उनसे अर्जित लाभ को न्यायोचित वितरण करना। नियोजन के माध्यम से विकास को गति देना पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य है। मतलब योजना बनाकर क्या करना है? विकास को गति प्रदान करना है। क्या पंचवर्षीय योजना का प्रमुख उद्देश्य था। हम लोग देख लेते हैं आगे। मुख्य आर्थिक समस्याएँ। प्राचीन काल से भारत अर्थव्यवस्था समृद्ध और विकसित थी। हमारे प्राचीन काल में भारतीय अर्थव्यवस्था क्या था? पहले से ही अर्थव्यवस्था समृद्ध और विकसित था, परंतु जब अंग्रेजों द्वारा गुलाम हुआ तो हमारा अर्थव्यवस्था क्या हो गया? खराब हो गया। भारत के आर्थिक क्षेत्र में आत्मनिर्भरता थी। सिंधु घाटी सभ्यता के समय मिट्टी के बर्तन, धातु उद्योग, भवन निर्माण उन्नत अवस्था में था। सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी उस समय हमारा मिट्टी के बर्तन बनना, धातु का उद्योग बनना, भवन निर्माण करना उसमें बहुत अच्छा था। मध्यकाल में भारत रेशम की मांग विदेशों में इतनी थी कि रोम के निवासी रेशमी वस्त्रों के भार के बराबर सोना देने को तत्पर थे। और मध्यकाल में जो भारत के रेशमी वस्त्र थे, इनका मांग विदेशों में इतना था कि रोम के निवासी रेशमी वस्त्र के बराबर क्या देते थे? सोना देने के लिए तैयार थे। ईस्ट इंडिया कंपनी अपने प्रारंभिक वर्षों में बहुमूल्य धातुओं के बदले भारत में बने कपड़े, मसाले, कुटीर उत्पादन खरीदती थी। बाद में स्थितियों में परिवर्तन हो गया। देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी जब पहली बार भारत में आई तो क्या है कि बहुमूल्य वस्तुओं, बहुमूल्य धातुओं जैसे सोना चांदी के बदले भारत से बने कपड़े आदि, मसाले और कुटीर उत्पादन खरीदती थी। लेकिन बाद में क्या हुआ, वो भारत पर राज करने लगा। हम लोग आगे देख लेते हैं। जनसंख्या वृद्धि हम लोग देखते हैं, ये प्रमुख समस्याएँ हैं विकास में। जनसंख्या वृद्धि, भारत के आर्थिक विकास में तेजी से बढ़ती जनसंख्या एक बड़ी समस्या है। देखिए, अगर जनसंख्या हमारा तेजी से बढ़ेगा, संसाधन सीमित है, तो क्या हो जाएगा, एक समस्या उत्पन्न हो जाएगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद केवल इसी समस्या के कारण गरीबी, बेरोजगारी जैसी समस्याएँ आज तक सुलझ नहीं सकी हैं। स्वतंत्रता के बाद जनसंख्या वृद्धि के कारण हम लोग बेरोजगारी, गरीबी जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे हमारे देश की कुल जनसंख्या छत्तीस करोड़ थी। वहीं दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार देश की जनसंख्या कितना हो गई? एक सौ दो करोड़ हो गई। उन्नीस सौ उनचास में कितना था? छत्तीस करोड़ था। और इसमें कितना हो गया? एक सौ दो करोड़ हो गया। जनसंख्या वृद्धि का मूल कारण निर्धनता, शिक्षा, वंश चलाने के लड़कों की लालसा वो कम आयु में विवाह होना है। जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण क्या है? ये सब कुछ अंधविश्वासें हैं, अशिक्षा है, निर्धनता है। और आगे देख लेते हैं। आगे हम निर्धनता देख लेते हैं। निर्धनता एक ऐसी दशा जिससे किसी व्यक्ति को अपने जीवन यापन के लिए भोजन, वस्त्र और मकान जैसे न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति करने में कठिनाई होती है। देखिए, निर्धनता क्या है? मतलब हमारे पास पैसे की कमी और ये ऐसी समस्या है जिसमें हम लोग अपने जीवन का दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति जैसे भोजन, वस्त्र, मकान जैसे आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाते हैं या करते भी तो हम लोग बहुत कठिनाई से करते हैं। निर्धनता का दुष्परिणाम व्यक्ति एवं परिवार के स्वास्थ्य पर भी पड़ता है। देखिए, अगर पैसा नहीं रहेगा तो उसका दुष्प्रभाव हमारा कहाँ पड़ेगा? व्यक्तिगत और परिवार के स्वास्थ्य पर भी पड़ता है, क्योंकि अच्छे से खाना नहीं खाएँगे तो हम लोग बीमार होंगे। हमें पौष्टिक भोजन चाहिए वो हमें मिल नहीं पाता है, जिससे व्यक्ति की उत्पादन क्षमता घट जाती है, अतः निर्धनता निरंतर बनी रहती है। संभव हो कि आपके आस पड़ोस में कुछ ऐसे लोग हो जिन्हें दिन में दो बार भरपेट भोजन न मिलता हो। बच्चे कुपोषण का शिकार हो रहे पढ़ने के लिए मौसम के अनुरूप पर्याप्त वस्त्र न हो। विद्यालय में आने की आयु पर भी विद्यालय न आकर कहीं आय उपार्जन के कार्यों में जाते हैं। इन्हें अर्थशास्त्र में गरीबी से पीड़ित, गरीबी रेखा के नीचे रहने के वाले लोगों को कहा जाता है। देखिए, अगर पैसा नहीं है तो क्या करेंगे? अच्छे से रह नहीं पाएँगे, मौसम के अनुसार जो है कि कपड़े नहीं पहन पाएँगे, उनके बच्चे को भरपूर भोजन नहीं मिल पाएगा तो क्या हो जाएँगे? कुपोषण का शिकार हो जाएँगे, स्कूल भी नहीं आ पाएँगे। स्कूल आने के, के टाइम में वो कहाँ चले जाएँगे? धन उपार्जन के लिए किसी कार्य में चले जाएँगे। हम आगे देख लेते हैं बेरोजगारी। सभी व्यक्ति को अपनी दैनिक और भविष्य की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अलग अलग क्षेत्रों में जीविकोपार्जन के लिए कार्य करते हैं। देखिए, सभी व्यक्ति जो कि अपने दैनिक आवश्यकता की पूर्ति या आय प्राप्ति के लिए क्या करते हैं? अलग अलग क्षेत्रों में कार्य करते हैं। जब किसी व्यक्ति को लाभप्रद काम या नौकरी नहीं मिलती तो उसे बेरोजगार कहा जाता है। अगर कोई व्यक्ति, बहुत सारे व्यक्ति जो को काम नहीं मिल पाता तो क्या कहलाता है? बेरोजगार कहलाता है। जब बेरोजगार हो जाएगा तो उस पर उसके पास पैसे की कमी हो जाएगी, वो क्या हो जाएगा? कुपोषण का धीरे धीरे शिकार हो जाएगा।
बेरोजगारी दूर करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना 2005 विधेयक पारित किया गया। इस विधेयक में ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक परिवार के एक व्यक्ति, वयस्क व्यक्ति को सौ दिवसों का रोजगार उसके निवास के निकट पाँच किलोमीटर के दायरे में दिए जाने का प्रावधान किया गया है। यह योजना 2010 से संपूर्ण देश के 600 जिलों में लागू कर दी गई है। देखिए, इसे 2005 में बनाया गया। इसमें क्या होता है, एक परिवार के वयस्क को साल भर में सौ दिन का रोजगार मिलता है, और वो भी क्या गांव के निकट, कितना अधिकतम दूरी पे, पाँच किलोमीटर की अधिकतम दूरी पे। यह योजना जो कि 2010 में संपूर्ण देश के 600 जिलों में लागू कर दी गई है। हम लोग आगे देखते हैं मूल्य वृद्धि। अब आप कक्षा आठ में पढ़ रहे हैं तो क्या आपने कभी यह ध्यान दिया है कि जब आप कक्षा पाँच में पढ़ते तब एक पेंसिल, पेन अथवा कॉपी का मूल्य कितने रुपए था तथा अब यह मूल्य कितना बढ़ गया है? मूल्य क्यों बढ़े? मूल्य बढ़ना अच्छा है अथवा नहीं? इस पर अपने मित्रों से चर्चा करें और शिक्षक से पूछें। इसमें कह रहा है कि जब हम लोग क्लास पाँच में पढ़ते थे, एक पेंसिल उस समय मान लीजिए कितने रुपए में मिलता था? दो रुपये का मिलता था। कितने रुपए का? दो रुपये का। लेकिन हम क्लास आठ में पढ़े तो वो पेंसिल अब कितने का हो गया? तीन रुपये का। उसका मूल्य क्या हो गया? वृद्धि हो गया। मूल्य वृद्धि के कारण भी लोगों को आर्थिक परेशानी का सामना करने पड़ता है। अगर मूल्य बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा? महंगाई बढ़ने लगेगा, तो लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाएगा। हम लोग आगे देखते हैं भ्रष्टाचार। किसी कार्य को अपने हितों को में कराने के लिए पैसा या किसी वस्तु, व्यक्ति या संस्था को देना भ्रष्टाचार या घूसखोरी कहलाता है। देखिए, किसी भी कार्य को कराने के लिए अगर हम किसी दूसरे व्यक्ति को पैसा या कोई व्यक्ति या कोई वस्तु देते हैं तो हमारा क्या कहलाता है? यही घूसखोरी या भ्रष्टाचार कहलाता है। और हमारे भारत देश में यह भ्रष्टाचार बहुत अधिक मात्रा में हमारे नेता से लेकर बड़े बड़े पदाधिकारी तक घूस ले रहे हैं। करों की चोरी भी इसी श्रेणी में मानी जाती है। और लोग करों का चोरी भी किसमें श्रेणी माना जाता है? भ्रष्टाचार के क्षेत्र में माना जाता है। आए दिन आप समाचार पत्रों में भ्रष्टाचार की खबरें पढ़ते हैं। इनमें पैसे या वस्तु देने वाला और लेने वाला दोनों ही अपराधी होता है। इनमें क्या होता है भ्रष्टाचार में? पैसे देने वाला और पैसा लेने वाला दोनों क्या होता है? अपराधी होता है। हम लोग आगे देख लेते हैं। आगे अभ्यास है, हम लोग अभ्यास देख लेते हैं।
निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प को चुनकर लिखिए। इसमें एक है, भारत की कार्यशील जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत कृषि कार्य में संलग्न है? क पचास प्रतिशत ये गलत है, ख साठ प्रतिशत ये गलत है, ग सत्तर परसेंट ये सही है। हम लोग दूसरा देख रहे हैं, भारत के सकल घरेलू उत्पादन में कृषि का योगदान है। क छब्बीस प्रतिशत यही हमारा सही है और सब गलत है। हम लोग आगे देख लेते हैं। और तीसरा है, औद्योगिक विकास से क कृषि पर निर्भरता कम होगी, ये भी हमारा सही है। ख जीवन स्तर में सुधार आता है, ये भी हमारा सही है। ग उपरोक्त दोनों, यही हमारा दोनों सही है। मतलब इसमें हम लोग किस पर टिक लगाएँगे, ग पर सही लगाएँगे। हम लोग आगे देख रहे हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें एक नंबर है, भारत, नेपाल, चीन, पाकिस्तान खाली स्थान देश है तथा जापान, सिंगापुर, ब्रिटेन, अमेरिका खाली स्थान देश है। तो इस खाली पहले खाली स्थान हमारा जो कि विकासशील भराएगा और दूसरे खाली स्थान में क्या भराएगा, विकसित भराएगा। हम लोग दूसरा देखते हैं, औद्योगिक विकास देश व नागरिकों के लिए समृद्धि लाता है। क्या लाता है, समृद्धि लाता है। हम लोग तीसरा देखें, लोहा इस्पात का आधुनिक कारखाना कहाँ लगाया गया था? 1907 ईस्वी में जमशेदपुर में लगाया गया था। जहाँ कहाँ पड़ता है, झारखंड में पड़ता है। हम लोग चौथा देखते हैं, अर्थव्यवस्था के मंद विकास से बढ़ती है क्या, बेरोजगारी बढ़ जाता है। हम जो कि इसका आंसर क्वेश्चन का एक प्रॉपर दूसरा वीडियो बना देंगे, आप लोग वहाँ जाकर आंसर क्वेश्चन देख सकते हैं। प्यारे बच्चों, वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। आपका लाइक करना ही हमारे मेहनत का फल है। गर्व से कहें हम सब भारतीय हैं। जय हिंद, जय भारत।